आज है 13 अगस्त, तो चलिए देखते हैं आज का Current affairs. ये वीडियो PIB, The Hindu और इंडियन एक्सप्रेस को लेकर बनाया गया है। सबसे पहले बताना चाहूँगी news of the day, ISRO का E O S zero three satellite जो कि ऑर्बिट में भेजना था वो फेल हो गया है। ये इम्पोर्टेंट न्यूज़ है, लेकिन ये ज़रूरी है जानना कि क्यों फेल हो गया है। G sat one E O S zero three satellite जो कि ऑर्बिट में जाने वाला था, तो फेल क्यों हुआ है? देखिए, ये जो सैटेलाइट है उसको एक्चुअली में हमें जियो साइक्रोनस ऑर्बिट में सेट करना था और वो इक्वेटर के पास होता और वहाँ से वो ऑब्जर्व करता अर्थ को, क्योंकि ये अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट था और ये बताता अर्थ से रिलेटेड इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। ठीक है, लेकिन ऐसा क्या हुआ तो देखते हैं। देखिए, पहला और सेकंड स्टेज तो हमारा सक्सेसफुल था, लेकिन थर्ड स्टेज में क्या हुआ कि क्राइ क्राइकोजेनिक इंजन जो है वो फेल हो गया। ये क्या है उसको थोड़ा जानते हैं। देखिए, क्राइकोजेनिक इंजन जो है उसमें लिक्विड हाइड्रोजन डाला जाता है और वो लिक्विड हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से फ्यूल होता है और यहाँ पे फायर क्रिएट करता है, यानी आग लगाता है, जिससे जो सैटेलाइट है वो ऊपर की तरफ जाता है। यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हुआ, ये प्रॉब्लम ये हुआ कि ये हाइड्रोजन जिस टेम्परेचर पे वो हिट होता और फायर जनरेट करता वो टेम्परेचर पे आ नहीं पाया। क्यों? क्योंकि उसका टेम्परेचर काफ़ी लो था। यहाँ पे मेंशन है वेरी लो टेम्परेचर, और इसीलिए फेल टू इग्निट, यानी इग्निशन नहीं कर पाया, जला नहीं पाया और इसलिए ऑर्बिट पे वो पहुँच नहीं पाया जहाँ तक उसे जाना था। और इस तरह से E O S zero one zero three जो हमारा सैटेलाइट है वो फेल हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे जो मैंने पूछा था। हर हित स्टोर स्कीम कहाँ स्टार्ट किया गया है? तो जी हाँ, ये स्टार्ट किया गया है हरियाणा में। हरियाणा में ग्रोसरी स्टोर्स ओपन करने की सुविधा दी जा रही है लोगों को और इससे एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ेगा और साथ में लोगों को इसेंशियल सामान भी मिल पाएगा। पांच मेडिकल कॉलेज खुलने वाले हैं किस राज्य में? जी हाँ, गुजरात में। गुजरात ने अनाउंस किया है कि फाइव मेडिकल कॉलेज खुलेंगे और एक ही ट्राइबल एरिया में खुलने वाले हैं फाइव मेडिकल कॉलेज। तो हेल्थ सेक्टर के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट अचीवमेंट है। वर्ल्ड ट्राइबल डे कब मनाते हैं हम लोग? देखिए, वर्ल्ड ट्राइबल डे हम लोग मनाते हैं नाइन्थ अगस्त को। ठीक है, तो नाइन्थ अगस्त को हमने बनाया है वर्ल्ड ट्राइबल डे, बहुत इंपॉर्टेंट डे है। करंट अफेयर सीरीज में आपका बहुत स्वागत है। देखते हैं आज का current affairs.
Question number one, which Indian city is the most polluted city of the world? अभी हाल में एक रिपोर्ट आई है, इसमें बताया गया है कौन सी इंडियन सिटी सबसे ज़्यादा प्रदूषित सिटी है। तो वो पॉल्यूटेड सिटी है गाजियाबाद। जी हाँ, गाजियाबाद जो उत्तर प्रदेश में है वो सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड सिटी है। देखिए, हालिया report by House Fresh British company एक रिपोर्ट निकाली है जिसका नाम है हालिया रिपोर्ट। कौन? House fresh British company. इस रिपोर्ट के अनुसार बांग्लादेश जो है, जो सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड कंट्री है पूरे वर्ल्ड में, इंडिया का भी स्थान आया है लेकिन फर्स्ट नहीं है, फर्स्ट बांग्लादेश है। और अगर हम सिटी की बात करें तो इंडिया के जो गाजियाबाद है वो सेकेंड मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी है पूरे वर्ल्ड में। गाजियाबाद का एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो कितना आया है? 106.6 पीएम, यानी पार्टिकुलर पार्टिकुलेट मैटर। तो ध्यान रखें, गाजियाबाद का 106.6 पार्टिकुलेट मैटर। कभी-कभी एग्जाम में क्या होता है, बहुत डिटेल में क्वेश्चन आता है, सिर्फ ये नहीं आएगा कि Ghaziabad second most polluted city में आया है या नहीं। आ सकता है कि ये रिपोर्ट किसने रिलीज़ किया, दूसरा आ सकता है कि एयर क्वालिटी इंडेक्स में गाजियाबाद का क्या स्कोर था। तो इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं। और मोस्ट पॉल्यूटेड कंट्री कौन है पूरे वर्ल्ड में, वो है बांग्लादेश। ठीक है, चाइना का होटान प्रोविंस जो है वो मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी है पूरे वर्ल्ड में। तो सेकंड मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी तो गाजियाबाद है, लेकिन फर्स्ट कौन है? तो फर्स्ट है भूटान जो कि चाइना का है। तो ध्यान रखें, चाइना का भूटान मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी है। करंट अफेयर सीरीज में क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। Recently finance minister has released revenue deficit of rupees 9,871 crore to 17 state. Which of the following is not included? अभी हाल में फिनांस मिनिस्टर ने रिलीज की है रेवेन्यू डेफिसिट कितने का? 9,871 करोड़। कितने? 17 स्टेट को। आपको बताना है कौन से स्टेट को ये पैसे नहीं मिले हैं। तो ये पैसा उत्तर प्रदेश को नहीं मिला है। देखिए क्या होता है, फिनांस कमीशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है और फिफ्टीन फिनांस कमीशन ने ये बताया कि ग्रांट इन एड देना चाहिए स्टेट को, क्योंकि स्टेट और सेंटर के बीच में क्या होता है, टैक्स डिस्ट्रीब्यूशन होता है। 42% जो है वो टैक्स स्टेट को मिलता है सेंटर का, टोटल कलेक्शन ऑफ टैक्स का। तो 42% जो है वो सेंटर को मिलता है, सॉरी 42% जो है वो स्टेट को मिलता है और बाकी सेंटर को मिलता है। उसके अलावा फिनांस कमीशन ने ये भी बोला है कि अगर स्टेट की हालत ख़राब है तो सेंटर उसको ग्रांट दे सकता है, और वैसा ही हुआ, सेंटर ने 17 स्टेट को ग्रांट दिया है। कितने ग्रांट दिए हैं? जैसा कि मैंने बताया 9,871 करोड़ दिया गया है।
ये आर्टिकल 275 जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, वो बताता है फिनांस कमीशन के बारे में। और किस किस राज्य को मिला है, बहुत इंपॉर्टेंट, आंध्र प्रदेश, आसाम, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटका, केरला, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, पंजाब, राजस्थान, सिक्किम, तमिलनाडु, त्रिपुरा, उत्तराखंड एंड वेस्ट बंगाल। ध्यान से देख लें, यहाँ पे मेंशन है, इन सभी को दिया गया है ग्रांट इसके अंतर्गत। ये न्यूज़ है Business Standard का। क्वेश्चन नंबर थ्री पे आएंगे। Fifth national public procurement conclave has recently organise by, अभी हाल में नेशनल प्रोक्योरमेंट कॉन्क्लेव ऑर्गेनाइज किया गया है। कॉन्क्लेव का मतलब यहाँ पे कॉन्फ्रेंस होता है, वो ऑर्गेनाइज किया गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। ये ऑर्गेनाइज किया गया है कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के द्वारा। देखिए ये क्या है। अभी हाल में fifth edition national public procurement conclave organise किया गया है। ये ऑर्गेनाइज किया गया है गवर्नमेंट ऑफ ई मार्केट और कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के द्वारा, यानी दोनों मिलकर ये ऑर्गेनाइज किए हैं। ये फिफ्थ एडिशन है नेशनल पब्लिक प्रोक्योरमेंट कॉन्क्लेव, ठीक है। ये 9 अगस्त से 9 सितंबर चलेगा। ये वर्चुअल प्लेटफॉर्म पे ये है और ये स्टार्ट कर दिया गया है। Minister, ministry of industry, Indian industry ने इसको स्टार्ट किया है। देखिए इसका पर्पस क्या है, ये क्यों स्टार्ट किया गया है। इसका मेन पर्पस है लोकल टू ग्लोबल, यानी कि जो लोकल इंडस्ट्री है उसको प्रमोट करने के लिए ये प्रोग्राम स्टार्ट किया गया है। क्या नाम है इस प्रोग्राम का? जी हाँ, पब्लिक प्रोक्योरमेंट कॉन्क्लेव, ठीक है, तो ध्यान रखें। क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं। China will be carbon neutral by car, China जो है वो कार्बन न्यूट्रल होने वाला है, ये डिक्लेयर हो गया है और इम्पॉर्टेंट है। तो चाइना जो है वो 2060 में कार्बन न्यूट्रल हो जाएगा। देखिए कार्बन न्यूट्रल का मतलब क्या होता है। कार्बन न्यूट्रल का मतलब होता है कार्बन इमिशन को कम करना, ठीक है, जीरो कार्बन इमिशन करना, और 2016 तक चाइना ये कर पाएगा। इंडिया को भी बताना है कि वो कब तक ये काम कर पाएगा, अभी तक इंडिया ने इस बारे में कुछ बताया नहीं है। Faceless transport service will be provided by, अभी हाल में फेसलेस ट्रांसपोर्ट सर्विस स्टार्ट किया गया है, किसके द्वारा? तो जी हाँ, ये स्टार्ट किया गया है दिल्ली सरकार के द्वारा। देखिए क्या होता है faceless transport service. Faceless transport service के अंतर्गत सारे सिस्टम ऑनलाइन करने की बात चल रही है, यानी कि आपको ट्रांसपोर्ट सर्विस के लिए आपको ट्रांसपोर्ट ऑफिस जाने की आवश्यकता नहीं है। ऑनलाइन एप्लीकेशन आप दे सकते हो, वर्चुअल आरटीओ सर्विस मिलेगी आपको, ऑनलाइन फ़ी पेमेंट कर सकते हैं, आधार बेस्ड आपका चेकिंग होगी, आपकी ऑथराइजेशन चेकिंग की जाएगी, ई सिग्नेचर के थ्रू आप इसको फिल कर सकते हैं, यानी कि कंप्लीट जो सर्विस है वो ऑनलाइन होने वाली है। कहाँ? दिल्ली में ट्रांसपोर्ट सर्विस, तो बहुत इंपॉर्टेंट है।
Rajiv Gandhi award for excellence in IT is announced by. जैसा कि हम सभी जानते हैं कि राजीव गांधी खेल रत्न का नाम बदल के ध्यानचंद खेल रत्न कर दिया गया है। उसके बाद से काफ़ी ज़्यादा राजीव गांधी मुद्दे में है, उसी से रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन है। Rajiv Gandhi award for excellence in IT has announced by, एक अवार्ड अनाउंस किया गया है एक राज्य के द्वारा, Rajiv Gandhi award for IT. तो ये अवार्ड अनाउंस किया गया है महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। देखिए, this award will be announced on twentieth August by Maharashtra government in memory of Rajiv Gandhi. तो ये अवार्ड राजीव गांधी की याद में मनाया जा रहा है क्योंकि राजीव गांधी ने IT में बहुत बड़ा योगदान दिया था। इंडिया में IT जो है वो 1989 से इंट्रोड्यूस्ड हुआ है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इनका जो राजीव गांधी का टाइम पीरियड है वो है 1984 से लेके 1989, तो ध्यान रखें। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आएंगे। Which of the following statement is and are correct about Ujala 2.0? जी हाँ, उजाला स्कीम जो कि टेंथ अगस्त को अनाउंस किया गया था, ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। A, first refill is free to connector. B, compulsory to deposit ration card. C, registered on the name of female member. इसका आंसर दें। देखिए, इसका आंसर है ए एंड सी, यानी कि अब कंपलसरी नहीं है राशन कार्ड डिपॉजिट करने के लिए। आपको राशन कार्ड या आधार कार्ड डिपॉजिट नहीं करना है, आपको मिल जाएगा उजाला 2.0 के अंतर्गत एलपीजी कनेक्शन। ठीक है, उजाला स्कीम बहुत अच्छा स्कीम है और गवर्नमेंट ने बताया कि 98% टारगेट भी पूरा हो चुका है। ये स्कीम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्ज़ाम में इससे क्वेश्चन आने की पूरी संभावना है। मैंने वीडियो में आपसे पूछा था कि इसका टैगलाइन क्या है, तो इसका टैगलाइन है स्वच्छ ईंधन स्वच्छ जीवन। देखिए, छोटे-छोटे क्वेश्चंस का आंसर दें, इससे मुझे भी पता चलेगा कि आप मुझसे कम्युनिकेट कर रहे हैं, नहीं तो मुझे ऐसा लगेगा कि मैं स्पीच दे रही हूँ, मैं पढ़ा नहीं रही हूँ। ठीक है, ये फर्स्ट स्टार्ट हुआ था मई 2016 में, हमने उजाला स्कीम स्टार्ट किया था। ये ministry of petroleum and natural gas के अंतर्गत आता है। तो ध्यान रखें, उजाला स्कीम में अब राशन कार्ड या आधार कार्ड डिपॉजिट करना ज़रूरी नहीं है। क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। Which city is declared first water plus city? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन से सिटी को वाटर प्लस सिटी डिक्लेयर कर दिया गया है? जी हाँ, इंदौर को डिक्लेयर कर दिया गया है। देखिए, मध्य प्रदेश के इंदौर को वाटर प्लस सिटी डिक्लेयर किया गया है स्वच्छता सर्वेक्षण 2021 के अंतर्गत। इंदौर जो है वो सबसे क्लीन सिटी भी है, ये तो हम सभी को पता है, इंदौर में यानी मध्य प्रदेश। देखिए, इसका क्या-क्या पैरामीटर था और इंदौर इसमें रैंक वन कैसे आया। इंदौर ने बताया कि ये जो सिटी है इसमें क्लीन वाटर बॉडीज़ है, यानी नदी नाला सभी में पानी क्लीन है।
इसको तीन सर्टिफिकेशन मिली है, O D F, O D plus, O D F plus, O D F plus plus. ठीक है, थर्टी परसेंट जो है dirty water should be recycle और तीस परसेंट डर्टी वाटर इसका रिसाइकल भी होता है। अब सवाल आता है O D F, O D F plus, O D F F plus क्या है। देखिए, ओ डी एफ का मतलब होता है हर एक घर में टॉयलेट का होना, ठीक है, यानी जितनी भी रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी है वहाँ पे टॉयलेट है। ओ डी एफ प्लस क्या होता है? ओ डी एफ प्लस का मतलब होता है टॉयलेट फैसिलिटी के साथ साथ प्रॉपर डिस्पोजल हो रहा है, यानी कि प्रॉपर डिस्पोजल सिस्टम है, कोई मैनुअल डिस्पोजल सिस्टम नहीं है। ठीक है, तो प्रॉपर डिस्पोजल होना O D F plus certification मिलता है। O D F plus plus क्या होता है? देखिए, O D F plus plus का मतलब होता है टॉयलेट का प्रॉपर हर घर में होना, साथ में डिस्पोजल भी प्रॉपर होना, और जहाँ पे ये वाटर को गंदा कर रहा है ना, उस वाटर का भी क्लीननेस होना। और ऐसा ही इंदौर ने किया। इंदौर में थर्टी परसेंट डर्टी वाटर को रिसाइकल किया जा सकता है और इसीलिए इंदौर बन गया है वाटर प्लस सिटी और बेस्ट क्लीन सिटी स्वच्छता सर्वेक्षण 2021 के अंतर्गत। आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, India and Saudi Arab first naval exercise is named as. India और सऊदी अरब का पहला नेवल एक्सरसाइज होने वाला है, आपको बताना इसका नाम क्या है। इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करना ना भूलें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें अगर आपने नहीं किया है। थैंक यू आपका पूरे वीडियो को देखने के लिए। धन्यवाद।